मंत्र सादना तो चार चरण है नंबर एक उच्चारण, नंबर दो इस्मरण, नंबर तीन दर्शन और नंबर चार अनुभूती तो हम सबसे पहले लगवग चार मिनट तक ओम लमो अरिहंत अर्णम का जाब करेंगे अरिहंत शक्ति को परमात्म शक्ति को आमत्रित करेंगे अपने आभा मंडल को दिवय बनाएंगे अपने आसपास ध्यान का एट्मासफियर बातावरन बनाएंगे और फिर उसके बाद हम सांसों पर आएंगे नाग पर आएंगे ओम नमा फिर ललाट पर ओम और फिर गर्दन क को उपर करते हुए पूर्ण मौन पूर्ण शांत हो करके स्वयम से साक्षत कार जिस मुद्रा में आप आराम से बैठ सकते हैं पंद्रा मिनट उस मुद्रा में आ जाईए गर्दन और कमर को सहसीधा कर लेजिए चेरे पर मिठी और मधर मुस्का ले आईए अपनी ध्यान बाहर निकाल लेजिए अपने आपको शांति में आनंद में बनाएए रोम रोम शांति में आनंद में प्रसनता में भीतर और बाहर प्रसनता का और आनंद का अनुभाव करें ध्यान का पहला चरण मंत्र उच्चरण मंत्र का हम नाद करेंगे जूमते मुस्कुराते ताली वजाते हुए पूरा ध्यान चहरे पर रहेगा मंत्र पर रहेगा दोनों हातों की कर्बद अवस्था शुरू करते हैं सामी ग्रूप से ओम नमो अरिहन्तानम। ओम नमो अरिहन्तानम् om namo arihan thānam om namo खुवानन से om namo arihan thānam om namo arihan thānam om namo arihan thānam om namo arihan thānam ओम नमो अरिहन्तानम, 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 ओम नमो OM NAMO ARIHAN THÁNAM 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 ओम नमोरी हन्तानम ओम नमोरी हन्तानम ओम नमोरी हन्तानम ओम नमोरी पुरा शरीर इस्थे मंत्र नासे भीतर में जो वाइब्रेशन हो रहे हैं उस पर ध्यान गर्दन और कमर जुग गई है तो सीधा कर लें न तो अकड कर न लटक कर आराम मैं मद्रा संपोर्ण चेतना जागरत हो चुकी है धीरे धीरे अपने आपको नासी का पड़ ले आएं और दस आती जाती सांसों का अनुभाव किजिए बिना किसी विचार के किई थार बिना अर ये ये भीरे ले विचे जांसों क मैं में ये जार हो चुकी है लिए दो और दो गहा है थार लोगार है अब सांसों के साथ मंत्र जोडिये आती हुई सांस के साथ ओ जाती हुई सांस के साथ नमहा बाहर में सांस चलती रहेगी भीतर में मंत्र चलता रहेगा पूरा ध्यान नासिका पर और सांस पर रहेगा और मंत्र के साथ सांसों में हमें डूबना है अपने भीतर में उतरते जाएं डूबते जाएं, लीन होते जाएं कोई विचार आये तो इस पर ज्यादा ध्यान न दें आप अपना काम लगातार करते रहें पूरी तरह से रिलैक्स होका भीतर में उतरते जाएं जो भीतर गया वो तर गया नासिका से ललाट की और आएं नमस से मुक्त हो जाएं और चमकते हुए ओम को ललाट के बीचों बीच मध्य केंद्र पर साकार कर लें और आइने में जैसे हम चहरा देखते हैं वैसे ही तीसरे नेतर पर ओम के दर्शन करते हुए इस ज्ञान केंद्र में लीन होते जाएं ठेट भीतर तक उतरते जाएं दिव्य शान्ती का उदे दिव्य आनंद का उदे दिव्य आभा मंडल का उदे भीतर के तमस अज्ञान और विकारों से मुक्ती तेरा साइं तुझ में कस्तूरी कुंडल बसे ओम की अंगुली पकड़ के अपने भीतर उतरते जाएं में स्वयम में लीन हो रहा हूं दिलीन हो रहा हूं ओम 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 द्यान का अंतिम चरण गर्दन को धीरे धीरे डैड़ से दो इंचो पर उठा लें आका स्तत्व का ध्यान करते हुए स्वयम को ब्रह्मांड में लीन कर दें अब सारे विचारों से कल्पनाओं से मुक्त हो जाएं दो मिनट के लिए पून शान पून मां परम सत्य की अनभोती परम आनन्द की अनभोती फ्यान शान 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 की अनभोती झाल झाल धीरे धीरे गर्धन को निचे ले आएं तीन गैरी लंबे सांस मन लागो मेरो यार फकीरी में जो सुक पायो आत्म भजन में वो सुक नाही अमीरी में मन लागो मेरो यार फकीरी में आखिर ये तन खांक मिलेगा काहे फिरत मगरूरी में मन लागो मेरो यार फकीरी में मन लागो मेरो यार फकीरी में हाथों की कर्ब दवस्था हाथेलियों का घर्षन मुस्कराते वे आखों की चेहरे की ललाट की मसा आनंदम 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 प्रभू की किर्पा अपार है गुरुदेव की किर्पा अपार है मुस्कराते वे धीर धीर आखें खोलें अपने आसपास विराजमान सादक भाई बेनों को प्रणाम करें और बोलें सुप्रभाता हैपी मॉर्निंग इसी के साथ आज का सत्र आज का प्रोग्राम हम पूर्ण करते हैं सभी खड़े हो जाएं मंगल पाठ प्रोग्राम प्रोग्राम